तो जैसे कि अभी बात हुई दस महाविद्याएं अब दस महाविद्याएं होती क्या हैं दस महाविद्याएं होती हैं जैसे दस देवियां हैं जिनके पास अलग-अलग विद्या है और हर एक विद्या का मतलब अलग होता है हर एक को attain करना, attain मितलब उसको समझना, उस तक पहुँचना और उसको use करना इसमें सिद्या भी होती है, उसमें यंत्र भी होते हैं, तंत्र भी होते हैं और मंत्र भी होते हैं ठीक है? अब दस वहाँ विद्याएं जो है उसमें से पहली है काली माता पिर है तारा देवी, पिर है त्रिपुरा सुंदरी, पिर भुवनेश्वरी, चिन्नामस्ता, भैरवी, धुमावती, बगला मुकी, मातंगी और कमला इसमें से कुछ को तो हम regular पूजा करते हैं, जैसे कमला इस लक्ष्मी, तो हम लक्ष्मी जी की तो पूजा जनरली करते ही हैं घरों में, और दिवाली पर भी तो बहुत जादा किया जाता है, ठीक है, उसके बाद त्रिपुरा सुंदरी का नाम भी आप लोगोंने बहुत सुन कारावित हलीम जो associated है, वो दो महाविद्याओं, यह जो दस महाविद्याएं हैं, इसमें से दो देवियों के उपर है, that is काली माता और बगला मुक्की माता, चीक है, काली माता से तो आप सभी लोग परिचे तो अच्छी तरीके से, है ना, और उनका रूप भी आपको आप लोग उने सबने देखा है आज तक और उसी की पूजा करी है, है ना, बगला मुक्की माता जो है, उनको पीतामबरी देवी भी कहा जाता है, तो पहली बात तो यह है कि हम इन दो ही देवियों की क्यों इसमें हुकारावित हलीम में पूजा करेंगे, या इनके बारे मे पूजा के और इनकी प्रोसेस को इसको सॉरी, सिंबल्स को प्रोसेस में डालकर healing करेंगे, ऐसा क्यों है, हम लोगों को problem क्या होती है, सबसे बड़ी जो इनसान की जीवन की problem है, वो है जीवन और मरण, है ना, इसी चक्रवीव में हम लोग पैदा होते हैं और इसी में मर जा और यही सोचते रहते हैं कि हम पैदा क्यों हुए यह होता है कितनी बार आप लोगों के मन में आया कि यार क्यूं पैदा हुए हम जरुबत क्या थी हमें पैदा हुने कि इत्ती प्रॉब्लम से गिरें हुए है जिस मोम आया से गिरे हुए है कुछ ना कुछ आता ही रहता है. कितनी बार मन में आया है? अगर आप पैदा हूँ है, तो अगर आपके मन में ये शब्द आते हैं, यँ रहे ये व्यस्चन आते हैं खुद के लिए, तो कहि swings लिए कोई कुछ तो reason होगा ना, कुछ तो पॉपस होगा ना आपका इस दुनिया में आने का आप जानते हो आप क्यों आए हो इस दुनिया में सिंपल सी बात है अपने कर्म काट में यह कहते हैं ना बड़े बुज़ुर्गों से यही सुना है ना आपके कर्मों के बेस के उपर आपका जन्म होता है राइट तो हम यहाँ पर इनी चीजों को समझने आए और अगर हमारे जो कर्म हैं उनसे कैसे हम चुटकारा पाएं जो हमारे बुरे कर्म हैं देखिए दो तरीक एक कर्म होते एक अच्छे और एक बुरे अच्छे कर्मों को तो बढ़ाना है और बुरे कर्मों को हटाना है यही में पॉपस है लाइट का तो इसके उपर ही यह पूरी विद्या है इसी के उपर है कि किस तरह से हम इस जन्म और मृत्यू का जो वीशे सरकल जिसको हम कहते हैं ना जन्म लेना जीना फिर मरना और फिर उसको किस तरह से अपने जीवन में लेकर आना अच्छी चीज़ों को अच्छे करमों ये सब उसी के उपर देश कैसे हमारी बुद्धी सही होना हमारे काम होना तो जब मैं आपको बेनिफिट्स बताऊंगी तो आपको काफी कुछ क्लियर हो जाएगा कि इस विद्धिया जो ह यह जानना ज़रूरी है न तो चले मा काली का तो मैंने यहां फोटों भी डाला हुआ है तो यही है जो इन जनरल हमको दिखता है यह काली माता है यह है बगला मुखी माता यह हंस पे सवार होती है जो बगला होता है सफेद गर्दन लंबी सी रेड कलर की चोच वो उनका वाहन है और यह पीले वस्तर पहनती है इनका नाम पितामरी मा भी है दूसरी चीज यह है कि इनके बारे में दो चीजे बहुत लोग जानते हैं जो तंत्र मंत्र करते हैं उनके लिए इनके साधना बहुत जरूरी होती है ठीक है क्योंकि इनके जो साधना है वो इन ही सब चीजों को के लिए होती हैं बहुत सारी हैं बहुत बुराईयां ये हटाती हैं और बहुत सारी चीज़ें आपके सामरे खोल के रखो और बहुत पावरफुल इनके मंत्रों होते हैं ओके ये एक तरह से आपको जिन्दगी जीने की सलहा होती है न हम कहते हैं विज्वल्स जो होते हैं या point of views होते हैं हमारे intellects होते हैं intuitions होती है वो सब ये clear out illusions हटाती है ठीक है